नमस्ते दोस्तों, स्वागत है फिर से आपका और एक नए वीडियो में। मेरा नाम है तेजस और आज हमारे पास है वन प्लस का nord CE two और ओप्पो का reno 7। डिज़ाइन की अगर बात करेंगे तो दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको बैक साइड का डिज़ाइन सेम देखने को मिल जाता है। वही ट्रिपल रियर कैमरा और फ्लैश लाइट का सेटअप। वन प्लस के अंदर आपको ग्लास फिनिश के साथ में बैक साइड आ जाता है, लेकिन रेनो के अंदर जो है आपको मेट फिनिश के अंदर बैक स्ट्रक्चर दिया है इसका, जो कि देख सकते हैं आप बैक साइड में अगर देखेंगे तो आपको कैमरे से लेके फ्लैश लाइट तक के पूरा का पूरा सेम टू सेम आ जाएगा इसमें। सिर्फ आपको वन प्लस के अंदर बैक साइड में अगर देखते हैं तो आपको ग्लास फिनिश दी है और Oppo Reno 7 के अंदर जो है आपको मेट फिनिश के साथ में आ जाता है। हैंडसेट के इस साइड में अगर देखेंगे तो आपको पावर ऑन ऑफ की की दी है। वही नीचे की साइड में अगर देखेंगे तो आपको stereo speaker, charging port, mic और 3.5 mm हेडफोन जैक का ऑप्शन मिल जाता है। हैंडसेट के इस साइड में आपको वॉल्यूम अप एंड डाउन की की और सिम स्लॉट का ऑप्शन दिया है, जो कि हैंडसेट के अंदर दोनों भी हैंडसेट के अंदर आप दो सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। सिम ट्रे भी सेम आ जाता है दोनों भी हैंडसेट के अंदर में। एक्सपेंडेबल मेमोरी कार्ड की अगर बात करते हो हैंडसेट के अंदर आपको वन टी बी तक के एक्सपेंडेबल मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हैं और इसके अंदर आपको U F S two point two का स्टोरेज टाइप भी मिल जाता है। बैक कैमरे भी हैंडसेट के अंदर आपको सेम आ जाता है। मेन कैमरा चौंसठ मेगापिक्सल का दिया है, आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल और दो मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा इसके अंदर मिल जाता है। फ्रंट कैमरे के अंदर थोड़ा सा चेंज आ जाता है। सी टू का जो फ्रंट कैमरा है सोलह मेगापिक्सल का आ जाता है और reno 7 का आ जाता है बत्तीस मेगापिक्सल का। और बैटरी भी दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको सेम मिल जाती है साढ़े चार हज़ार एम एच की और सिक्सटी फाइव वाट का सुपर हुक चार्जर भी आ जाता है सेम दोनों हैंडसेट के अंदर में। अगर हम दोनों भी हैंडसेट एक साथ में स्टार्ट करते हैं तो दोनों भी हैंडसेट एक साथ में ही ऑन हो जाते हैं, ऐसा कुछ भी फर्क नहीं आता है दोनों भी हैंडसेट के अंदर, क्योंकि दोनों भी हैंडसेट सेम टाइम पे ऑन हो जाते हैं। यहाँ तक कि डिस्प्ले भी सेम मिल जाते हैं आपको 6.43 इंच के पंच होल स्क्रीन के साथ में आ जाते हैं और दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको एमोलेड स्क्रीन ही मिल जाती है। एस्पेक्ट रेशियो ट्वेंटी टू नाइन का मिलता है। पीपीआई डेंसिटी जो है 409 की मिल जाती है आपको। और हैंडसेट के अंदर जो रिजोल्यूशन आ जाता है ये आ जाता है one zero eight zero by two four double zero pixel का, जो कि फुल एच डी प्लस में आ जाता है। और दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको एच डी आर टेन का भी सपोर्ट मिल जाता है, जिससे कलर सेचुरेशन काफ़ी अच्छे से मिलेगा इसके अंदर में। और प्रोटेक्शन के हिसाब से हैंडसेट के अंदर आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फिफ्थ का प्रोटेक्शन भी मिल जाता है। वैसे टच क्वालिटी तो दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको सेम दी है, ऐसा कुछ भी ज़्यादा चेंजेस नहीं आता है। और रिफ्रेश रेट जो है दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको सेम दिया है नाइनटीन हर्ट्ज का, जिससे टच क्वालिटी भी काफ़ी स्मूथली वर्क कर जाती है। दोनों भी हैंडसेट की सेम टच क्वालिटी मिल जाती है आपको। आउटडोर की अगर बात करेंगे तो ब्राइटनेस लेवल जो है दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको काफ़ी अच्छे से मिलेगा, क्योंकि दोनों भी हैंडसेट के अंदर ब्राइटनेस लेवल काफ़ी अच्छी दी है। ओवरऑल अगर देखेंगे तो दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी बेस्ट मिल जाती है।
परफॉर्मेंस की अगर बात करेंगे तो दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको प्रोसेसर मिल जाता है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 900 2.4 गीगा की क्लॉक स्पीड के साथ में आ जाता है। फैब्रिकेशन जो ये सिक्स नानोमीटर का मिल जाता है और इसके अंदर ग्राफिक्स आ जाता है Mali G sixty eight M C four का। ओप्पो के अंदर जो आपको रैम एक्सपेंशन का ऑप्शन मिलता है, लेकिन वन प्लस के अंदर वो ऑप्शन नहीं दिया है इसके अंदर में। फाइव जी तक के आप इसके अंदर रैम एक्सपेंशन भी कर सकते हैं। एंड्रॉयड वर्जन जो है ये दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको एंड्रॉयड 11 मिल जाता है। रैम टाइप जो है दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको L P D D R four X का मिल जाता है। सिक्योरिटी की अगर बात करेंगे तो दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको in display fingerprint sensor, face unlock, pattern, pin और पासवर्ड का ऑप्शन मिल जाते हैं। और लगभग कैमरे के अंदर में भी आपको सेम ऑप्शन दिए हैं, ऐसा कुछ ज़्यादा ऑप्शन का चेंज नहीं मिलता है इसके अंदर में। H D R mode, auto face detection, portrait mode, panorama, night mode, ये दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको मिल जाते हैं। जूमिंग की अगर बात करेंगे तो दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको ट्वेंटी एक्स तक के डिजिटल जूम का ऑप्शन दिया है, कुछ भी फर्क नहीं आता जूमिंग के अंदर में। कैमरा क्वालिटी की अगर बात करेंगे तो लगभग दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको सेम पिक्चर क्वालिटी दी है। रेनो के अंदर थोड़ा सा डार्क शेड देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी दिखने में अट्रैक्टिव देखने को मिल जाता है। फ्रंट कैमरे के अंदर तो ओप्पो का हैंडसेट काफ़ी अच्छा मिल जाता है, काफ़ी डिटेलिंग फोटो देख सकते हैं आप नॉर्मल में भी और पोर्ट्रेट मोड के अंदर में भी। यहाँ तक के देखेंगे तो दोनों भी हैंडसेट लगभग सेम आ जाते हैं, सेम कॉन्फ़िगरेशन है, सेम बैटरी आ जाती है और सेम चार्जर दिया है, ऐसा कुछ भी फर्क नहीं आता है दोनों भी हैंडसेट के अंदर। सिर्फ आप एक जगह देख सकते हैं स्टोरेज के अंदर, जो कि ओप्पो का हैंडसेट जो है आठ जी बी दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज के साथ में आ जाता है और वन प्लस के अंदर दो वेरिएंट ये है, छः एक सौ अट्ठाईस और आठ एक सौ अट्ठाईस। प्राइस रेंज का भी लगभग बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ जाता है, जो कि चार हज़ार रुपये का डिफरेंस आ जाता है आठ जी बी वाला वेरिएंट अगर देखते हैं तो आप। और यहाँ तक कि वेट भी सेम आ जाता है, एक सौ तिहत्तर ग्राम का वेट दिया है और थिकनेस सेवन पॉइंट एट एम एम की मिल जाती है। दोनों भी हैंडसेट के अंदर सेम आ जाता है, ऐसा कुछ भी फर्क नहीं दिया है। ओप्पो रेनो 7 लेने से अच्छा तो आपको वन प्लस का नॉर्ड सी ई टू लेने को फुट जाता है, जो कि चार हज़ार रुपये का डिफरेंस आ जाता है एट जी बी वाले वेरिएंट के अंदर में, जो कि सेम कॉन्फ़िगरेशन के साथ में आ जाता है। ऐसे मोबाइल Comparison के लिए और मोबाइल अनबॉक्सिंग के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक के पहुंचे। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.